पुरम बरसगीर में एटमी दॉड भारत ने 1974 में शुरू की फिर पाकिस्तान को भी मजबूरन इस मैदान में कूदना पड़ा दोनों ममालिक ने दावा किया कि आटमी टेक्नालोजी अन मकास्त के लिए है मगर ऐसा नहीं हुआ और बात में एटम बम दोनों ममालिक के बीच धंकियों के लिए इस्तमाल किया जाने लगा जिसके बाद 1998 में भारत ने आटमी ध्मा के करके खुद को आटमी ताकत साबित कर दिया पाकिस्तान ने इसका जवाब देने का फैसला किया तो दुनिया की जानब से पाकिस्तान को ऐसा करने से मना किया गया पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के एटमी ध्मा को का जवाब 28 मई 1998 को सुबा बलोचिस्तान के इलाके चाखी में ध्मा को के जरीय दिया था गुजश्ता दिनों भारत ने जो एटमी तरजबात किये आज हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है एक इस बरस कबल एटमी ध्मा को को पाकिस्तानी कौम यौम तकबीर के नाम से याद करते हैं सवाल ये है कि दो गरीब ममालिक जिन्होंने अपना अर्बो रुपया इस हलाकत के मनसूबे पर खर्च कर दिया अगर वो आवाम पर खर्च करते तो आज खिते की सुरतहाल कैसी होती कि आज इस मकसद के लिए एटम बम बनाया गया था हम वो मकसद हासल कर पाएं तब सरा करेंगे नजम सेथी असलाम अलेकूम वेल्कम टू दे शो मैं हूं सामा मालिक और हमारे सोथ मौजूद हैं नजम सेथी साहब असलाम अलेकूम सेथी साहब आज का दिन 28 माई 2019 का है और इसी दिन 21 साल पहले हम एक एटमी कूवत बने थे और मुस्लिम दुनिया की हम पहली एटमी कूवत थे और पूरी दुनिया में हमारा सेवंध नंबर था तो सर आज के दिन की मुनास्पत से मैंने सोचा कि हमें कि आप एक हिस्टॉरिकल टूर पे लेकर जाए इस पूरी जर्नी में कि कैसे हमारा एटमी प्रोग्राम शुरू देखे बुनिया तो 1955 में रखी गई के उस वकद पाकिस्तान अटॉमिक एनरजी कमिशन वजूद में आई for peaceful purposes उसके 10 साल के बाद रावल पिड़ी के करीब पार एक जगा है वहां एक पहला आपका nuclear reactor लगा फिर उसके बाद कुछ डिवेलप्मेंट्स नहीं हुई मेजर और 1974 में हिंदुस्तान ने मही के महिने में राजस्तान की स्टेट में पोखरान एक जगा है वहां उन्होंने एक nuclear bomb टेस्ट किया अच्छा हिंदुस्तान ने ना इसको उन्होंने का कि यह peaceful purposes के लिए है और उसका नाम रखा smiling buddha अच्छा ठीक अभी आप सोचिये nuclear weapons औ और बुदा के साथ लगा दिया ठीक और smiling buddha और smiling buddha हो गया अच्छा इस वक्त जब यह nuclear test हुआ था इसके बाद इंद्रा गांदी साहिबा जो उसकी prime minister थी इंडिया की उन्होंने कुछ असार था और इसके जवाब में जुल्फकार भुटो साहब जो हमारे वजीर आजम उन्होंने भी इसका जवाब दिया था तो वह मैं आपको और आपने नाजीन को सुन्वाना चाहते हुआ In order to meet our growing requirements of energy for agriculture and industry, we must produce more electricity Let me make it clear that we are determined not to be intimidated by this threat I give a solemn pledge to all my countrymen that we will never let Pakistan be a victim of nuclear blackmail इस पर भी आपने सुन गाइट तो जी सरेंडर आप बताएं अब बात यह है कि इससे पहले आगे जाने से पहले फोड़ा पीछे चलते हैं अच्छा उसी साल जनवरी यह फर्वरी का महीना था मेरा खाल है फर्वरी 22 फर्वरी बुट्टो साब ने लाहुर के शेहर के अंदर एक इस्लामिक समिट कॉल की थी। वो बड़ी important है उसको discuss करना because Islamic summit के बाद इंडिया का ये टेस्ट आया और उसके बाद फिर जब हमने finally अपना bomb बनाया तो उसको Islamic bomb लोकिया थे तो 1974 में बुट्र साब ने लहूर में Islamic summit की अब वो क्यों की? उसमें बड़ी important है कि उससे पहले world के अंदर दो या तीन blocks थे एक western block था power का एक eastern या Soviet block था communist मौमालिक का और एक तीसरा block था non-aligned countries का non-aligned countries में Indonesia के सुकारनो थे Yugoslavia के Tito थे और जवारला नेरू थे और चाइना तो non-aligned movement एक नई force, third force बनी जो के ना west की साथ थी ना east के साथ थी अच्छा उसमें पाकिस्तान कोई शामिल नहीं किया गया तो कि पाकिस्तान अमरीका की का एक supporter रहा था और उसके cento-sito pact के अंदर पाकिस्तान के बना था अब जुल्फिकार अलिए बुट्टो साथ ने कहा कि इसका ये मतलब है नहरू भी लीडरी ले गया और उधर तो हम कहा रहेंगे हम तो पिस जाएंगे इसके अंदर तो बुट्टो साथ ने ये सोचा कि मैं एक Islamic block बनाता हूँ और मैं लाहर शेयर के अंदर सब को यहां दावत देता हूँ यहां आएं और उसने फिर Islamic summit की और उनका यही ख्याल था कि हम एक 4th block power block बनाएंगे Islamic power block याद रहे कि उस वकत Islamic मुमालिक के अंदर especially in the Middle East बहुत बड़ा oil boom आया था early 70s में और यहां से बुट्टो साब ने बहुत सी पाकिस्तान के लेबर्स को export किया और वहां से remittances आने शुरू होगी तो उन्हें इस बात का एसास था कि अब पाकिस्तान का बहुत आहम रोल होगा Middle East के अंदर और oil producing wealth nations के अंदर और इसलिए उन्हें ने सोचा कि अगर मैं इनकी leadership ले लूँ तो मेरे पास power भी होगी और block भी होगा मेरा ख्याला उन्हें अल्रडी सोचना शुरू कर दिया था कि इंडिया भी develop कर रहा है और हमें भी कुछ करना चाहिए उन्हें अपना homework करना शुरू कर दिया था इसलिए जैसे इंडरा गांदी ने अपना ये test किया atom bomb तो भुट्टो साब ने इलान कर दिया कि हम भी अपना program करेंगे और open आगे कि हम करेंगे और हम कभी भी इंडिया की nuclear blackmail में नी आएंगे तो आप समझेए कि जुल्फिकार अली भुट्टो इस दे ट्रू फादर ऑफ दे बॉंब पाकिस्तानी बॉंब बुन्याद उन्हें रखी और उन्हें एक्स्टेक्ट किया ये होगा और मैं उसकी and anticipation of that हम भी अपनी त्यारी पकड़ें तो ये बड़ी important development है उस वकत की उसक हमने उनको no war pact भी offer किया हमने nuclear free zone भी offer किया कि आप आप ना करें आगे develop ना करें हम भी नहीं करते मगर इंडिया नहीं नहीं कोई पाबंदी अपने पर नहीं लगाएंगे और ये ऐसी चलता रहा और फिर जब अमेरिका ने देखा 1979 में कि पाकिस्तान ने भी कुछ शुरू क कर दिया कुछ तकुछ तो उन्होंने हमें धंकियां देनी शुरू कर दी 1979 में जया अलक साब आ चुके थे तो उन्होंने पाकिस्तान को धंकी दी कि हमें पता है कि आपने कुछ शुरू किया है और बंद कर दें और हमने डिनाय कर दिया अमरीका के जो intelligence agency थी वो report कर रही थी कर दी उन्होंने section 669 of the foreign assistance act के तैट उन्होंने foreign aid आपकी बंद कर दी उसके बाद पाकिस्तान ने ये भी कहा कि अरे भई हम नहीं कर रहे हिंदुसान को कहा कि आप अपनी installations में वो inspection पे खोल दे हम भी अपनी खोल देते हैं हम तो कुछ नहीं कर रहे हैं इंडिया ने वो भी reject कर दी हैं कि उन्हें का हम नहीं को लिकते हैं तो इसी तरीके के साथ चलता रहा और उसके बाद 1980-81 के करीब 82 में 81 में किताब शाय होई उसका नाम इताद Islamic bomb सही उसके बाद और वह किसी गोरे ने लिखी थी उसकी briefing सारी में रखल सीय ये ने की थी और उसके बाद ये बाद चल पड़ी के पाकिस्तान भी अब एक bomb के रूट पे चल पड़ा है और ये कर रहा है कुछ ना कुछ और ये पिर 1980 में अमरीका ने आँखे बंद कर ली क्योंकि ज्याव-ल-हक साथ एक इताहद हो चुका था Soviet Union के खलाफ Afghanistan में तो उन्होंने आँखे बंद कर ली उनने का चुप किये रहे उस वक्र और फिर एक ऐसी स्टेज आई कि 1980 की में अब लेट 1980 की बात कर रहा हूं कि 1987 में ज्याव-ल-हक साथ के जमाने में इंदुस्तान के साथ तलकात खराब हो गए और इंदरा गांदी थी उन्होंने अपनी फॉज को तेहरी कर ली फॉज की तेहरी कर धरी और जंदर सुन्दर जी थें के आर्मी चीफ उनको कहा कि Operation Brass Tax लाइव एम्मूनेशन लेके आप exercises शुरू करें लाइव एम्मूनेशन के साथ आज तक कभी exercises नहीं होती वो पहली तफाँ थी कि नह लाइव एम्मूनेशन लेकर exercise शुरू हीं पाकिस्तान को खर्चा करना था कि अगर आपने कोई करबड की तो फिर हमारे पास बाम है और उप इडमिट भी नहीं करना था नहीं तो अमरीका ने और रहे हैं सैंक्शन्स लगा दे नहीं थी तो और मसले बन जाने थे तो प्लैन ये बना इंटेलिजेंस एजिंसियों का कि मुशायद हुसाइन सेय ने कुल्दीब नईयर साब जो के बहुत एहम जनलिस्त थे और इंडिया पाकिस्तान के आना जाना रहता था उनको दावत दी कि आप पाकिस्ताना आए और आपकी इंटेविव मैं करवाता हूँ एक्यू खान साब के साथ अच्छा अबद्लकदीर खान साब के साथ है ठीक है दबे दबे अलफास में नहीं उनने कह दिया है हमारे पार अच्छा और वो एक्यू खा और अपना कुल्दीम नहीं पागल हो गया और इससे बड़ा स्कूप भी नहीं हो सकता कि आज पाकिस्तान एड्मिट कर लिया है और उनके एक्यू खान एड्मिट कर लिया है तो क्योंके उस वकर टेप रिकॉडर शॉटर नहीं थे तो ऐसी नोट शॉट होते थे लिखत पड़ा तो होती थी और वह भी इसी किसम की इंट्व्यू थी जैसे के अपने चेर्मेन साब ने जावेड चॉई साब को की है आज तरदीद आ जाजएगी कहां है कहां है कहां ह पाकिसान के अच्छा के जी मैंने इंट्विव किया और जनाप पाकिसान के एक यू खान साब कहते है मारे पास बाम मैं ओ कहां ही लग गई तो वह जनाप दोनों काम हो गए पूरे धंकी भी बिल इंडिया को कर आएंगे तो यहां है हमारे पास गरबड करेंगे और साथ ही यह भी कह दिया कि दी हमने से कहा ही नहीं माले मुकर भी के बाद मुकर भी के साथ साथ मकर पह वो अपना अब्जेक्टिव जो थाना वो अचीव हो गया तो उसके बाद फिर इंडिया को सोचता बढ़ा कि अखो अब तो यह है और जिया अलग साब ने भी जब उनको हो अचा मतलब हे हमने बना लिया है मकर एक XCroad मतलब अनकरीब बन गया हमरे बन गया हम अगर हम पर टाइट कर देगे second तो हो जाएगा पका ति है भी करनें हें है अभी तो screw ने टाइटीहे समझगे आ प舞 फिर पेगांज चला गया तो इंडिया ने पिर थोड़ा पीछे अ वो जो है सारी ऑपरेशन ब्रास टैक्स ती उसको कॉल आफ किया साथ ही जया जया उलहक साब ने कहा कि मैं जाता हूं क्रिकिट देखने और क्रिकिट डिप्लोमसी शुरू कर दी और वहां कोई क्रिकिट वैज ता यह पहुंच गए अच्छा इंडिया पहुंच गए नाइटी है तारी का इससा है कि क्रिकिट डिपलोमसी मिं बॉर्म डिपलोमसी छ 흡़ू है उसको रोक है से भाद पर फिर ॉसके प्र नाइटी में जब आफगानिस्तान से अमरीका गया, रूस भी वावस चला गया, अमरीका भी अफ़ानिसान से चला गया, रूस तूट गया, तो अमरीका ने अब कहा जी अब तो हमें जरूरत नहीं है पाकिस्तान की, ठीक है, ठीक, और उस वकत यहां रॉबर्ट ओकली होते थे अम्बैसिडर, अच्छा, वही करतें, हम आपका सारा एड काट में लगंए, रातो रात चाकू मार दिया पाकिस्तान, मAll up जाते जाते फौर इं, उसके बाद ही, अनौस कार दिया, और फ़किस्तान काट, ठीक, अपना काम कर लिए, अपना काम कर लिया थ, कि आप एक काम करें, जितना कर दिया है यही रोग दें, आगे ना बढ़ें, उसको कहते थे, freeze, cap and roll back, अभी आप roll, freeze कर दें, आगे ना करें, उसके बड़ टोपी लगा दें, उसके बड़ मुँ बंद कर दें, बंद का, cap कर दें, मतलब और enrichment ना करें, और फिर roll back जो है कि यह दिस्मेंटल करें, यह तीन उनके phrase होते थे, और साथ-साथ यह है कि आप CTBT sign करें, comprehensive test band treaty, कि आप test ना करें, जो हो गया हो गया आपने इतना बना लिए पर test नहीं करना, हम हमारा मौकफ यह था कि हम test नहीं मगर इंडिया भी यह कहे ना कि test नहीं करना, वो भी माने ना, तो इंडिया मानता नहीं था, वो कहते थे हम क्यूं माने हम जब करेंगे, करेंगे, तो यह फिर चलता रहा, और हमारा aid cut off रहा, पांच-छे-साथ साल हमारा aid cut off रहा, और साथ-साथ यहां तक कि अमरीका को हमन ने कुछ 600 million dollars दिये थे advance में, F-16s करीदने के लिए, कुछ 6-1 F-16s करीदने थे हमें, अमरीका ने हमें F-16s भी नहीं दिये और हमारे पैसे भी गबन कर ले, पैसे भी रख लिए और हमारे F-16s भी नहीं दिये, इतना सख सैंक्शन हमारे पे लगा दिये, Glenn amendment, Pressler amendment, यह सारा क अमरीका के साथ तलकात बहुत खराब हो गए, मौतरमा ने आई, पावर में आई, उन्हें बड़ी कोशिश की, कोई थोड़ी बहुत रिलैक्सेशन करवाई, मगर फिर भी aid cut-off रही, और यह aid cut-off ही रही, अमरीका अमारे साथ बिलकुल दोस्ती वोस्ती खतम हो चुकी थी, उसके बाद नवाजशीर साथ आगे और फिर ये 1988 में एक नेया ड्रामा हुआ, जो कि इंडिया ने जब अपना बाम टेस्स किया है, में में, तो फिर हमने अपना टेस्स किया, आई सार इसी पे गुफतगू जाई रखेंगे, लेकिन फिलार हमें एक वक्फे पे जाना है, नाजरीन मिलते हैं कमर्शल ब्रेक के बाद, वेलकम बैक, सेडी साथ, आपने अभी अभी बताया कि जो पाकिस्तान में सफीर थे, अमरीका के रॉबर्ट ओकली, वो जाते जाते एक ऐलान कर गए कि पाकिस्तान की सारी एड बंद होगी, कि इनके पास नुक्लियर बाम्ब ह तो सार ये बता दे कि उन्हें किसे पता चला कि पाकिस्तान के पास ये है क्योंकि हम तो तब तक तरदीद कर रहे थे कि हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है हाँ देखिए ना उससे पहले जिया उल्हाग साब एक्यू खान साब कह चुके थे, जिया उल्हाग साब ने कह दिया था कि स्क्रू ड्राइवर्स टरन अवे, इसलिए आज तक ये कंस्पिरिसी थेरी है ना कि जब अमरीका ने फैसला किया कि अब अफ़गाने सान से हम जा कि ये बात नहीं मारी मान रहा है, अब हमारे इसकी हमें जरूरत नहीं है, अब इसको फारग करो और साथ-साथ ही बंब भी खतम हो जाएगा. तिक मतलब इसकी ये आगे लेके जा रहा है? इसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि वो सारे जो इशारा है वो अमरीका की तरफ है. कि इन्होंने बंब को रोकने के लिए जयाओ लग को फारग करते हैं. उसके जवाब में कंस्पिरिसी थेरी वाले ये कहते हैं कि जारासल ये CIA का प्लान था. अगर अमेरिकन अम्बैस्टर को भी नहीं उनने बताया था. तो वो अमेरिकन अम्बैस्टर को पता ही नहीं था कि ये होने जा रहा है. इतना कॉन्फिडेंशल था. और इसलिए वो उनके जहाज में आया और इसलिए ये हुआ. बाराल ये तो पिर अभी तक बहुत बड़ा सवाल है ये पता नहीं चला क्या हुआ. अगर इंटरिस्टिंग कि जैसे अमरीका अफ़गानेस्टान से निकलता है 1990 में. मोतरमा बेन इजीर वुट्टो प्राइम मिस्टर साहिबा थी. वो एक बाहर के दोरे पे थी. कश्मीर की बात. खादम भी साथ था. अच्छा, आप साथ थे उस दोरे में. इसलिए मैं आपको अंदर के अमात बताता हूँ. वो उसमें कुछ जर्नलिस्ट थे हमें भी साथ ले गए. तो हम भी मोतरमा के जहाज में बैटे वे थे. उस जहाज में मोतरमा ने हमें बताया के कुछ मसला बन गया है. इंडिया के साथ? नहीं, कुछ मसला बन गया है. किस के साथ? और उने खिजा जी के इंडिया के साथ और अमरीका के साथ क्या केने लगे अभी खबर आई है पाकिस्तान से जहास के अंदर के और हम जा रहे थे सिरिया, तैमेसकस जा रहे थे तो वहां ये है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दर्मियान टेंशन बढ़ गई है और अमरीका का ये ख्याल है कि टेंशन बढ़ी है और शायद पाकिस्तान अपने नुकलियर बॉम को तियार कर रहा है इस टेंशन को खतो करने के लिए और अमरीका घबरा गया है तो अमरीका ने अपना नेशनल सेक्यूरिटी ड्वाइसर रॉबर्ट गेट्स उसको भेज दिया तो हमें बताया कि जी वो इस वकत ग्रीस में है रीफियूलिंग कर रहा है उसके बाद वो यमन आएगा यमन से फिर वो पाकिस्तान जाएगा उलाम इसाख खान को मिलने है जो सदर थे उस वकत सदर थे और हमें भी का गया है कि आप रास्ते में अगर कहीं मिल सकते हैं तो उसको मिल ले किस वो चाहता है आपको मिलना अफर प्राइम मिनिस्टर थी तो पता ये चला के जी यमन आप चले और यमन में वो ग्रीस के बाद यमन आएगा रीफियूलिंग के लिए वहां वो आप से मिलेगा और फिर उसके बाद वो आगे उलाम इसाख साब को मिलेगा तो जनाब हम पर उदर से डिमेसकल से हम यमन चले गए यमन जब पहुंचे तो एरपोर्ट पर पता चला के रॉबर्ट गेट्स नहीं आ रहा है अच्छा यमन नहीं आ रहा है उसके कुछ रीफियूलिंग के प्रॉब्लम्स हो गए है और वो सीधा अब इसलामाबाद ही चला गया है तो इसलिए आपसे मुलाकात यहां नहीं हो सकता वहाँ उसकत अबैस्टर जफर हिलाली थे आजकल टीवी की उपर में आके बड़े तद्दिन आते हैं तो जफर हिलाली साहब को पहले पेगाम आ चुका था उन्होंने मुतरमा को दिया पर हमें भी जाहर है ब्रीफ कर दिया अ इसी को बात नहीं है मगर अमरीका ने बड़ा एक ड्रामा किया ठीक और बड़ा का नहीं जी नहीं यह करने वाले थे वह भी त्यार थे फौजे मूव हो रही थी यह जो इनके मिसाइल लॉंच जी दरुदर हो रहे थे वह मेरा खाल है ड्रामा कि हम शायद उन्होंने को स्केर हुई उसकर तो यह पहली स्केर थी विफॉर वी एक्चुली टेस्टेड इन नाइंटी नाइटी एट इसके इसके इलावा भी और भी कुछ थे इस तरह के मामला जैसे 87 में तो आपने जिकर किया कि पाकिस्तान इंडिया जंग के करीब आ गए थे लेकिन इसके आ रहा था अमरेका एक कांफरेंस में उस कांफरेंस में नेक्लियर क्यूपर कांफरेंस थी और कुछ senior एक senior फॉजी अफसर भी थे और कुछ diplomats भी थे तो जो जर्नलिस्ट में से मुझे जदावत दी गए तो खेर हम वह पहुंचे तो वहाँ कांफरेंस के बाद National Defense University है वहा आए जी आए जी आए एक conference कर लें ठीक है लो जी हम पहुंच के वहां हमारे साथ मुर्तजा पोया साथ भी थे मुर्तजा पोया साथ मुस्लिम अख़वार के मालिक थे और editor in chief भी थे और बड़ी बज़दार दाड़ी थी और तो एक मैं था एक वो इस्लामिस्ट मुर्सा पोया साथ थे और एक आद कुछ और साथ थे एमबसी थे थे लोग तो वहां सवाल ये खड़ा हुआ के नुकलियर की उपर और वो जाहरा अबरीका का प्रेशर था कि आप खतम करें नुकलियर प्रोग्रम वहारा तो जब मेरी ब किया ख़ाला- पाकिस्टान को क्या रवहिया पाकिस्तान का होना चाहिए अब सारे वहां गोरे बैटे वहे थे थीक है और सारे diminutive बैठे वहते रॉबर्ट ऑक्ली था स्टेट डिपाऱ्न्टस से लोग आये थे हम लोग भी बैथे बैठे वह थे पाकिस्तानी और मैं जो चले इस बात को अगर इंडिया करता है तो पाकिस्तान को क्या करना चाहिए हमारी be think-tanks जो है उसके उपर हैं तो यह देंग है और छेंडिया नहीं हो करेगा मगर अगर इंडिया करता है तो आपको निकरना चाहिए अच्छा ठीक है तो मैंने का हाँ अच्छा अब आईए आप तो आवा कहते हैं कि हमें नहीं करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए वह जाएगा वह जाएगा आप उससे बेतर ही है कि अगर इंडिया करता है त CIE है के वगरा और think tanks के तो उसे का नहीं है तो मैं नहीं कह सकता कितने मगर फिर भी मैंने का यार इंडिया टेस्ट करता है हम नहीं करते उस तो कोई पीनट्स तो नहीं दोगे ना कोई मोटी रखम अने दोगे ना कोई देऊगे की देऊगे तो तो देखे मेरा ख्याल है 4-5- छे बिलियन डॉलर्स तो मिली सकते हैं अच्छ ठीक मैंने का बस 4-5-6 बिलियन डॉलर्स इससे जादा नहीं कोई काम बनता कोई 10-15-20 की बात करो ताके हम ना करे तो बड़ी स्राव बड़ी वहां बैस चुरू होगी पिलो जी फिर साथ रगा जी यह डाविंग गन डाल र के हिंदुस्तान के 1995-96 के प्राइम मिनिस्टर था हुआ ऐसे के मुझे चिडिया ने जाने से पेरे ख़बर दे दी थी के डेव गौड़ा साब शायद इंडियन बॉम टेस्ट कर ले अच्छा 96 में 95-96 95 और तो मैंने सोचा अगर ऐसी बात है तो मैं पर जाके पूछता हूं कि अगर इंडिया ने किया तो मैं हमें हवा में बाइर बात नहीं कर रहा था कुछ चिडिया की ख़बर थी तो मैंने कहा जाकर एक्स्ट्रैक्ट करते हैं और आप समझें कि चडिया की ख़बर भी किसी ने मेरे पर प्लांट की थी अच्छ ठीक है समझें कोई सेक्यूरिट मैंने प्रेपरेशन शुरू कर दी थी एक टेस्ट करने की राजस्तान में पोकरान में यहीं उन्होंने टेस्ट करने की फैसला कर लिया था सही ठीक है जब यह मैंने वहां बात कर दी तो वहां तो तरतली बैड़ दी कि यह सरीठी कैसे बात कर रहा है इसको क्या पता है क्य हो रहा है क्या से information आई तो उस वकत वहां की deputy secretary of state जो थी वो थी Robin Raphael अमरीका की वो भागी बागी आई conference पे आगे उसी शाम को पहुंच कि अच्छा और उससे आगे मुझे पूचा यह city तूंजी क्या कर रहे हो यह क्या कह रहे हो तुम्हे कुछ स्टोरी है वो बाद में अपनी किताबें लिखूंगा अगर हुआ यह कि इंडिया ने उनको convince कर लिए इंडियन को कि आप यह मत करें अगर आप करेंगे तो पाकिस्तान भी शायद करें और पाकिस्तान को इशोन हसी कि हम इंडिया को रोक लेंगे तो 95 में यह फिर कुछ होने जा रहा था अब जाते जाते अगर आदा मिनिट है तो मैं एक और जाती कहानी सुना दे 1998 में मार्श में मैं इंडुस्तान में था कुछी कॉन्फरंस पे गए था वहाँ जब गए तो वहाँ अभी उसी वक्त ही बीजेपी की गीत हुई थी और वाजपई साब आये तो वहाँ बात चुरू हो रही थी कि यह इंडिया उन्होंने अपने मैने फेस्टों में कहा था कि हम बाम टेस्ट करेंगे तो मैंने वहाँ सारे जेनलिस से फिर वो दाना डालना शुरू कर दिया जहां जाओ मैं पूछू करेंगे के नहीं करेंगे करेंगे के नहीं करेंगे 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 मारे खबर निकल वाए क्योंकि वहाँ से काफी काफी लोग मों तो जो जो link linked ते ibn establishment के साथ , अंडियन establishment के साथ . तो थन ले नहीं , नहीं नहीं , नहीं करे ust чтоб नहीं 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 बाते हीं , बड़ा मस्ले बन सकते हैं हमारे लीए , यह kommt , नौ पाकिस्तानीस की, उसमें वहां से भी कोई military के लोग आए वे थे, हमारे भी को रिटायट, हमारे भी एक तो गए वे थे, और एक जनलिस्ट में से फिर, मैं आई था, आप खादम फिर से था, और एक और इंडिया की तरफ से भी, बहुत senior जनलिस्ट शेकर गुपता थे, जो कि वह शेकर गुपता साब और और बड़े लोग, वह नहीं जी, सवाल ही पैदा नहीं होता, यार आप पाकिस्तानी भी बड़े है, वहां कोई उंट चलता है फोकरान में, तो आप समझते हैं कि हम बंब टेस्ट करने लगे हैं, वह तो नब बंदा है नब बंदा की दाथ, व कि इंडिया ने अपना बंब टेस्ट करने, माई 98, माई 98, माई 98, हम इस इटली पे बैटे वे थे, वह शेकर गुपता साब को एक रंग आया और एक रंग या, जो पहले तनी बाते कहा रहे हैं, और यकीन करें, यह वो लोग ते जो कह रहे थे, नहीं नहीं हमें नहीं करना और माई में जो हमारे दमाके भी होए, उस पे मैंने गुफतुगू करनी और वाशपाई साब जो उन्हों ने बियान दिया इस माई के दमाकों के बाद, वो भी मैं आपको सुन्माऊंगा, लेकिन फिल्हार हमें जाने एक ब्रेक पे, नाजरी मिलते हैं कमर्शल ब्रेक के वेलकम बैक, सेटी साब आप आजाते हैं सबसे अहम मोर पे, 1998 मई 1998, इसकी जरा आप हमें कहानी सुना दे कि क्या हुआ और कैसे हुआ, देखिए जब इंडिया ने टेस्ट किया, तो जाहर है कि बड़ा प्रेशर था मिया साब के उपर, फौच की तरफ में जहांगीर करामत आमी चीफ थे, उन्होंने मिया साब को बताया कि रैंक और फाइल से बड़ा प्रेशर है कि हमें भी टेस्ट करना चाहिए, साथ-साथ इंटरनेशनल कम्यूनिटी से बड़ा प्रेशर है कि मत करें आप, हमें भी दो हफते दरकार थे, पूपू कठा करने के लिए, तो वो आप करेंगे तो सैंक्शन लग जाएंगे, नहीं करेंगे तो आपको चार-पांच-छे बिलियन डालर्स देए, एड मिलेगी, पैसे मिलेगी, वो जो मेरा सवाल था, कि अगर वो किया तो हम क्या करें, लेकिन दे फिर भी चार-पांच बिलेगे, वो ही तर ज्यादा नहीं करें, कुछ intellectuals का, और एक point of view था कि नहीं करें, और मिया साब ने का मैं फैसला करूंगा बाद में, आप तेहरी करें, तो जब तेहरी पूरी हो गई तो उन्होंने फैसला किया कि हाँ हमने करना है, तो फिर ये bump टेस्ट हुआ हमारा, उन्होंने पांच किया, हमने छे कर दि किसी ने का कि वह फलाना साब, वह कहते थे मत करें, बगारा वारा, मिया साब चुप करके सुनते रहे, विइंचली इसाब करना है, और मेरा खैल है उन्होंने पहले ही फैसला कर लिया था कि करना है, वह चाहते थे कि पहले त्यार दो, हम ही हम कुछ कह देए, पहली का हो गया जी हम रेडी हैं, येस, 100% येस, उनने का हम कर दो, ठीक है, तो ये हो गया, उसके बाद फिर सैंक्शन लग गए हमारे उपर, और फिर क्लिंटन उससे पहले भी उसने, बिल क्लिंटन इमिया साब को का मत करें, कुछ कर लें, बाद में भी उसने का, कि मैंने इनको कह था, इन्होंने फिर भी वेरी बात नहीं मानी, ये इन्होंने अपने आपको आइसलेट कर लिया, वहरा वहरा, बगर ये बहुत ऐहम फैसला था, और वो फैसले के बाद फिर एक नुकलियर डिटेरेंस, जिसे कहते हैं, वो सामने आ गया, जिसकी वज़ा से, हिंदुस्तान और उसके इलावा हमने कन्वेंशनल नुकलियर वेपन सब कन्वेंशनल भी बना लिये हैं, चोटे चोटे वेपन भी बना लिये हैं, अगर इंडिया किसी स्टेज पे अंदर घुस भी आए, तो अगर हम इंडिया के उपर नहीं मार सकते हैं, तो जब को अगर उनकी हम कारगिल कभी भी न करते हैं, अगर हमारा पास नुकलियर वेपन ना होता, इन 98 में हमने टेस्ट किया है ना तो 99 में हमने कारगिल कर दिया, उसमें यह क्या हो जाएगा, क्या कर लेगा इंडिया, देखा जाएगा, तैसी तैसी, अगर क्रवड हो भी गई तो बारे पास तो यह इसका दोनों, it cuts both ways, आप जिम्यदारी के साथ भी आप पेश आते हैं और गहर जिम्यदारी का इजार भी कर सकते हैं, विकाद आपके पास नुकलियर वेपन है, तो यह आप दोनों, it cuts both ways, तो मैं यह समझता हूँ, मगर पाकिस्तान has been very responsible, by and large, तो इसलिए कोई फिक इसलिएट्स बेचे हैं या दीए हैं एरान, लिबिया और नौर्थ कोरिया को, सर उसकी ज़रा कहानी सुना दें, वह असल क्या मामला था? जिया, वह हमारे पर इज़ाम लगाता है, AQ Khan साब के उपर, कि हमने इनको नुक्लियर टेक्नोलजी बेचिया और उनसे और मिसाइल टेक्नोलजी लिया है बाता, जो हमारे पस मिसाइल है और वह लांग रेंज मिसाइल, कोरियन टेक्नोलजी है जो उन्होंने चाइना से लि तो उन्होंने पर AQ Khan को बलाया क्योंकि इल्दाम AQ Khan पे था और का कि तुम्हे करना पड़ेगा, अड्मिट कर लो, तुम्हें माफ कर देंगे, मगर सारा बोज तुम उठा लो, एक्शली उसमें तो सारी इस्टैब्लिश्मेंट इन्वाल्व थी जो कुछ हो रहा था, मग और फिर AQ Khan ने नैशनल इंटरस्ट में ये फैसला किया कि ठीक है, फिर मुझे मुझे आगे करके सैक्रिफाइस कर दें और अपने आपको बचा लें, तो फिर ऐसे ही AQ Khan उससे कबल उनको एडवाईजर तुदा प्रेजिडेंट ये प्राइम इनिस्टर लगाया गया था, उसके बाद जैसी है, उनको बुला के पर इड्मिट करवा के ये तुर रिजाइन और उनको कुछ हरसा हाउसरेस में रखा ताके बाद अरस नहीं हाउसरेस में घर में अंदर बाहर बाहर बाद बाद नी करनी, और अभी भी AQ Khan साब पाबंद हैं वो उस सिलस्रे के बारे मे बाद नी करते हैं, ये हुआ था, आहसर, आज क्योंके मुस्लिम मिलिक नून ने क्रेडिट लेती है कि मिया नवाजशीव साब ने धमाके किया तो हर साल की तरह इस साल भी अपना यौम तक्बीर के तौर पे मना रहे हैं और इस पे उन्होंने एक जलसे का इनकाद भी किया जिसमें सर्मरियम नवाज साहिबा काफी गर्जी बरसी हैं, तो वो मैं आपको सुनवाता हूँ कि उन्होंने क्या कर पाकिस्तान को दुनिया के नक्षे पर एट्मी कुवत के तौर पर मतारिश कराने वाला सहा बेखा है पाकिस्तान को एट्मी कुवत बनाने वाला आज कोट लगपट जेल में सलाखों के पीछे कैज है जानते हो ना कि इस वक्त दुबाके ने किये थे भारत में, भारत में अपनी फौजें जो है, वो बॉडर पे खड़ी कर दी थी लाकर उस वक्त तो नवाज श्रीफ में ये शीद कि मैं भारती विजीर आज़म को फोन करता हूँ, वो मेरा फोन नहीं सुनता और मेरे भाईों फोन क्यों नहीं सुना जाता लोग आपके बात क्यों नहीं करते, दुनिया आपको क्यों नहीं मानती इसलिए नहीं मानती कि तुम चोर दर्वादे से अकूमत में आये हो तुम्हारी दुनिया की नज़र में ना कोई इज़त है ना कोई स्टैंडिंग है क्यूंकि तुम्हारा जो लगब है वो एक मोहरा है तुम कटकुटवी हो तुम मोहरा हो तुम किसी के इशारों पे नाचते हो जी सेटी साथ सुना आपने इस पे जरा कोई कमेंट कर दे कि बड़ा उन्होंने लंबा चोड़ा बोला है और तफजीलन गुफटगू कि यह बात हकीकत क्या है हकीकती है कि जुल्फिकार अली बुटो साथ ने यह एटमी प्रोग्राम शुरू किया तो फुल क्रेडिट उनको जाती है बहुत पैसा लगाया मुस्लिम ममालिक से पैसा लिया और इसको फंड किया बुन्याद रखी और फंडिंग किया और उन्ही के दोर में यह चल पड़ा प्रोग्राम उसके बाद इसमें कोई शक नहीं है कि नवाज शीर साब ने इसको टेस्ट किया और बहुत सख्त प्रेशर था उनकी उपर कि आप मर्त करें बुटो साब को आपको याद होगा कि अमरीका बुटो साब साब के खिलाफ हो गया था क्योंकि उन्हें प्रोग्राम शुरू कर इसलामिक ब्लॉक बनाया था और बुटो साब तारीख ये बताती है कि पी एन ए का जो मूवमन्ट था 1977 में उसके पीछे अमेरिकन फंडिंग थी उन्होंने कू करवाया यहां उन्होंने फारग किया बुटो साब को और जिया लाक साब और जिया लाक साब से इस्तमाल कर ल तो पहली बुटो हीरो है उन्होंने अपनी जान दे दी इसके लिए आगे यह नवाशीर साब वो चाते तो प्राइम मेंस्टर थे ना करते अगर पैसे लेके महिशत की तरफ लगा देते मगर नहीं उनने का नहीं यह बहुत ऐहम है लंबी सोच थी और उन्होंने फैसला कि और इसके हक में ही किया कि इसको टेस्ट करना है उसके बाद वो रोल जो इन दोनों ने अदा किया है वो तो किसी ने नहीं किया इसमें कोई शक नहीं है कि बुटो साब के पास जब बुटो साब ने यह फैसला किया कि हमने कुछ करना है तो उस वकत एक यू खान साब हॉलन के अंदर एक scientist, metallurgist के तौर पर एक काम कर रहे थे, उनके पास कुछ drawing scene जिसको वो कर रहे थे, वो लेके आये, भुटो साब के पास उनने का इस तरीके से, इस centrifuge route के जुरिये हम कर सकते हैं, तो A.Q. खान का भी बहुत बड़ा रोल है, in the development of the uranium enrichment plants, centrifuge technology, बहुत उनका रोल है, टेस्टिंग के अंदर किसी मुबारिक साहब का जरूल है, समर मुबारिक मुबारिक मुबारिक, उनका रोल है, वो के triggers की जरूर्थी, वो फिर atomic energy commission का रोल मगर उससे पहले A.Q. खान लबारिक का रोल था, in the development of centrifuges, तो मैं समयता हूँ के भुटो साहब, नवाज शरीफ साहब और A.Q. खान साहब का बड़ा core रोल है, उनको credit देना है, और आप देखिए, हमने भुटो साहब के साहथ क्या किया, हमने नवाज शरीफ साहथ क्या कर र दिया, मतलब हिस्ट्री मैंने आप सामने आपने एक-एक स्टेप बता दिया कि कहा, क्या हुआ और कैसे हुआ, लेकिन फिल्लार हमने प्रोग्राम खतम करना है, नाजरीन आपसे मुलाकात होगी कल फिर इसी टाइम हमें अपना feedback देना मत भूलिएगा, खुदा हाफिज था граф कiken कर दोने खिल्एशान कि भूख दैजी मुलाकात है, आप खुदा है, ग७ जारीन मुलाकात है.